आज हम बनाने वाले हैं मार्केट जैसे फ्राइड राइस तो सबसे पहले हम कड़ाई में लेंगे तेल उसमें एड़ करेंगे अद्रक लैसुन मैंने आप जो अद्रक लैसुने बहुती बारी काटा हुआ है आप जो ऑईलेस में कम यूज करें अगर आप नॉन स्टेक कड़ हम इसमें एड़ करेंगे तीन से चार बारी कटी हुई प्याज प्याज को हम जब तक फ्राइ करेंगे जब तक यह पिंकिश नहीं हो जाती हम यहां पर इसमें नमक एड़ नहीं करेंगे क्योंकि हमारी सबजी जो है नमक करने के बाद सौगी हो जाएंगे हमें सौगी यहां पर हो चुकी है दो से तीन मिनित उसके बाद हम इसमें आड़ करेंगे अपनी कटी होई शिम्रा मिर्च करें जो मिर्च है हमने यहां पर जादा बारी जादा मोटी नहीं काटी है मीडियम साइज रखी आपी सी साप लीजेगा उसके बाद हमारी प्याज हो जाएगी त तैमाटर जो है यहां पर मैं जादा कोक नहीं करती हूं क्योंकि तमाटर जो फ्लेवर है एक वह अलग बहुत जादा है इसलिए हमें सब्सभीयों का छाहिए तो तो मैं सिर्फ थोड़ा ही कोक करूंगी और जो एमारे चावल के साथ कोक हो जाएंगी उसके बाद हमारे तम नम, उसके साथ मैंने बॉल किया यहां पर मैंने बासमती चावल के यूज किया है है आप हम चावल में एड करेंगे सज चीज़ वे त्सकाया या करेंगे सुझ के एड करेंगे 씨 app ng Tac और चावल मायगी मसाला कर सकते हैं, तो अगर या थोड़ा आड़ा सकते हैं, अधिये ₹छ तो नबने मायगी मसाला, मैंगी मसाला तो नमक, यह थोड़ा कम हीूज। क्यूंकि जो चावल हमने बॉल किये थे जब तो हमने उसमें अल्रेड किया था उसके बाद जो आछे सुेया सॉस होताो अहारा उसमें भी नमक होता है इसलिए हम कम नमक एड़ करेंगे अच्छे से mix करेंगे अपने सारे अगर आपको लगता है कि आपका सोया सॉस कम है तो आप इसको audit कर सकते हैं मेरे लिए परफेक्ट है आप color and texture देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा आया है हम इसको high flame पे 5-6 मिनिट तक पकाएंगे ताकि जो हमारे चावल है वाच्छे से क्रि अच्छे से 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 तो सबसे पहले हम प्लेटिंग करेंगे और आप यह याद रखिए जब भी हम चावल करेंगे तो उनको 90 परसेंट ही बॉल करेंगे क्योंकि वह अपनी हीट में जब हम स्टेन करेंगे 10 परसें अल्रोडी को जाएंगे वनना आपके चावल जो है वह खिले खिले और अच्छे बताइए आपको कैसे लगे आपकी रैस्पी कैसी बनी थी लाइक और सब्सक्राइब फॉर्मा वीडियो एंद माइचेनल स्टे त्यून तिल देन बाबाए